Hello guys, आज हम आपको लेके आए हैं एक ऐसा रेस्टोरेंट में जो एरोप्लेन की।
थीम पे बना है।
चलो अब हम आपको इसे दिखाते हैं। ये आ गया हमारा रेस्टोरेंट। इतनी सुंदर एंड ब्यूटीफुल लाइटिंग, इससे तो देख देख से मन ही मोह लिया था इससे तो मेरा।
और मुझे घर जाने का मन ही नहीं कर रहा था इन लाइटिंग को देखकर।
ये आ गया हमारा असली जैन शिकंजी ठंडा ठंडा। ये आ गया हमारा कैमल
ये हमारा क्या मत, ये हमारा हॉर्स और ये हमारा हॉर्स का बच्चा।
और ये आ गया हमारा बोगी के साथ।
हेलो गाइस, ये है हमारा रेस्टोरेंट।
अभी हमने आपको रात में दिखाया। अब
अब आपको दिन में दिखाएंगे
हेलो गाइस, आज हम आए हैं Ghaziabad के दिदवरी,
hawa hawai restaurant पे
जो दिल्ली और मेरठ एक्सप्रेसवे के बीच में पड़ता है, जो एरोप्लेन की थीम में बना है।
जो
अब हम पहुंच गए हैं aeroplane restaurant में। चलो अब आपको let's go.
लेके चलते हैं।
So guys, अब मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पे एंट्री फीस कितने की है पर पर्सन, और यहाँ की पर पर्सन है टू हंड्रेड रुपीज़, जो फूड के बिल में एडजस्ट होगी।
हेलो, बहुत मजा आया। Ritvik Dutta.
तो मैंने अभी फीस पकड़ा दी है और भैया ने मेरे को बोर्डिंग पास दे दिया है। ये है बोर्डिंग पास hawa hawai restaurant, इस पे ये हम दोनों का है। वाह, इतना बड़ा एरोप्लेन, मैं तो देख के वाह वाह ही करती रह गई थी।
इत, इतना बड़ा एरोप्लेन मैं इसे दो दूसरी बार देख रहा हूँ। पह, पहला तब जब जब ये बन रहा था, दूसरी बार अब जब ये बन चुका है।
इतनी सारी सिक्योरिटी सिक्योरिटी अंकल ने मेरा बोर्डिंग पास देखा और मुझे जाने दिया। मैं इतनी खुश थी और मैं जल्द से गई और जल्दी जल्दी आ जाओ आप भी मेरे साथ, मेरे को तो इतनी खुशी हो रही है, एक्साइटमेंट एक्साइटमेंट। और ये मैंने थोड़ा सा ऊपर से सीन दिया था। तो चलो अब मैं आपको एक्सप्लोर करवाती हूँ अंदर। चलो चलो एरोप्लेन के अंदर चलते हैं। चलो ये हमारा गेट था एरोप्लेन का,
ये एंट्री ये एंट्री गेट है।
ये थे बबल्स।
It is so antique.
ये बबल्स में लाइटिंग तो मेरे को बहुत ही प्यारी लग रही थी। ये बहुत ही बड़ा रेस्टोरेंट था। ये मैंने सीट भी ले ली है। सो गाइस यहाँ पे वीकेंड में तो बताना, वीकडेज में ही आना क्योंकि ये वीकेंड में फुल रहता है। सो गाइस आप देख ही सकते हैं इतनी भीड़ है वीकेंड पे। अब मैं आपको किचन दिखाती हूँ, चलो मेरे साथ, चलो चलो चलो। यहीं से किचन का खाना आता है। ये इनका काउंटर था और यहाँ से इनका खाना आता है। ये काउंटर है।
This is the window. ये खुलता भी है और बंद भी होता है। ये बंद है अभी, और फिर से बंद कर देखते हैं। So fun. मजा मजा।
आप यहाँ पर फोर व्हीलर से ही आ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर टू व्हीलर अलाउड नहीं है। और मैं आपको यहाँ की टाइमिंग्स भी बताती हूँ। यहाँ की सुबह की टाइमिंग है एट ए एम ओपन होता है और इलेवन पी एम ये क्लोज हो जाता है।
गाइस मुझे बहुत तेज भूख लगी थी और मैं खाना ऑर्डर कर लिया।
हमारा खाना आ गया है, हमने उसे फिनिश कर लिया है। उसके बाद हमारा आ गया था माउथ फ्रेशनर जो बहुत ही यम्मी था। आपको दिखाते हैं पायलट का कैबिन।
अब हमने कैबिन में एंटर कर लिया है। यहाँ पे देखो टू सीट्स लगी हुई है और विंडो ही विंडो में से सन की रेज आ रही है। इसमें टू सीट है, जो एक है पायलट की और एक है को पायलट की।
गाइस, अब मैं एरोप्लेन चलाने वाली हूँ। Engine one, jet to.
Okay.
अब हम टेक ऑफ करने वाले हैं। मैं टेक ऑफ करा रही हूँ। मैं भी। Final landing, final landing,
landing होनी है क्या?
final landing.
ये बस मैंने शुरू कर दिया। यहाँ पे बहुत सारे बटन्स थे, ये ritvik ने भी दबाए और फिर मैंने भी दबाए। ये मैं थी वहाँ पे और वहाँ पे इतनी ऊंचाई से मैं देख रही थी।
चलो बेटा आगे आगे चलो।
मैंने और ritvik ने पोज बनाया, फिर हम एरोप्लेन से उतरने लगे और हम वापस नीचे को जाने लगे। अब हम आपको वो वीडियो दिखाए थे जब ये बनना शुरू हुआ था।
मैं थोड़ी सी डरी हुई हूँ। ये देखो, मैं आपको आज एरोप्लेन दिखाने वाली हूँ और इसके थोड़े से पार्ट्स बताने वाली हूँ। हेलो गाइस, ये बहुत बड़ा एरोप्लेन है और, और इसका सिस्टम भी बहुत बड़ा है और इसका सिस्टम भी बहुत बड़ा है।
और हमने अच्छे अच्छे पोजेज बनाए और बहुत सारी फ़ोटो खिंचवाई। उसके बाद गर्मी बहुत ही ज़्यादा हो रही थी तो हमने jain shikanji पैक करवाई और उसके बाद हम घर को निकल गए।
तुम नहीं था फोन।
इस चैनल पे
बाय। न्यू हो तो सब्सक्राइब करें और like and comment and share करें।